दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 25 ऐसे एमसीक्यूज जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। 25 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वीडियो रात में 9 बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मनुष्य को रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है? तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? मनुष्य को रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है? सही आंसर रहेगा कार्बोहाइड्रेट शक्कर में बदल जाता है, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा पहले क्वेश्चन का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर टू है, सबसे बड़ा उपनिषद कौन सा है? राइट आंसर रहेगा बृहदारण्यकोपनिषद, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड में उपस्थित कौन सी अशुद्धता नमी सोखती है? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सोडियम क्लोराइड में उपस्थित कौन सी अशुद्धता नमी सोखती है? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मैग्नीशियम क्लोराइड, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर ए रहेगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, वृहद राजस्थान का निर्माण किया गया था। सही आंसर रहेगा 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास में। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर सी रहेगा। पांचवा क्वेश्चन है, संयुक्त वृहद राजस्थान में मत्स्य संघ को कब सम्मिलित किया गया था? सही आंसर रहेगा 15 मई उन्नीस सौ उनचास, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF को जरूर ले लीजिएगा। इसमें आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए। आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर करना, और अगर आपको पेमेंट करने के बाद में PDF नहीं मिलती है तो इसी नंबर पे हमें मैसेज करना। छठा क्वेश्चन है, विश्व वन्य जीव कोष की स्थापना किस वर्ष हुई थी? छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों 1961 में, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर।
क्वेश्चन नंबर सात है, कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन किस देश में होता है? कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन किस देश में होता है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर रहेगा अमेरिका में, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर एट है, इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? दोस्तों आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अंडमान निकोबार में, यानी कि राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, वॉशिंग सोडा निम्नलिखित में से किसका सामान्य नाम है? वॉशिंग सोडा निम्नलिखित में से किसका सामान्य नाम है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा सोडियम कार्बोनेट का, यानी कि right answer is B. Question number दस है, थियोसोफिकल सोसाइटी का शुरुआत किसने किया? थियोसोफिकल सोसाइटी की शुरुआत किसने किया था दोस्तों? सही आंसर रहेगा एनी बेसेंट, यानी कि बी करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई। लक्ष्मी नारायण शास्त्री का संबंध किस नृत्य शैली से है? लक-, लक्ष्मी नारायण शास्त्री का संबंध किस नृत्य से है? तो राइट आंसर इज कुचिपुड़ी से। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, हंटर कमीशन का गठन कब किया गया था? हंटर कमीशन का गठन कब किया गया था? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अठारह सौ बयासी में, यानी कि B is the right answer. निम्न माध्यम में ध्वनि का वेग सर्वाधिक है, तो सही आंसर रहेगा दोस्तों ध्वनि के माध्यम को, ध्वनि को दोस्तों किसी माध्यम की जरूरत होती है तो ठोस धातु में ध्वनि का जो वेग है सो वो सर्वाधिक होता है। सही आंसर डी रहेगा। रहनुमाई मजदासान सभा के संस्थापक कौन थे? राइट आंसर रहेगा दोस्तों दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर सी रहेगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, डायमंड हार्बर और साल्ट लेक सिटी कहाँ स्थित है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना दोस्तों, और अपने सभी दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करना इस सेशन को। सही आंसर रहेगा कोलकाता। पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा।
सोलवा क्वेश्चन है, प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, प्राकलन समिति में 30 सदस्य होते हैं, यानी कि A is the right answer. सत्रहवां क्वेश्चन है, साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है? साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है? सही आंसर रहेगा दोस्तों केरल, यानी कि C is the right answer. Question number 18 है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? राइट आंसर रहेगा 2015 में, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। गदर पार्टी को किसने संस्थापित किया था? राइट आंसर इज हरदयाल, यानी कि B is the right answer. Question number 20 है, क्रिस्टोफर कोलंबस कहाँ था? क्रिस्टोफर कोलंबस कहाँ था दोस्तों? बीसवां क्वेश्चन जिनेवा में, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, शेरशाह का प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन था? हुमायूं दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि C is the right answer. बाईसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य भारत पाकिस्तान की सीमा के पास स्थित है? क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर रहेगा राजस्थान, यानी कि B is the right answer. Question number 23 है, पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या होता है? पृष्ठ तनाव का एसआई मात्रक क्या होता है? न्यूटन मीटर, यानी कि A is the right answer. Question number 24 है, हरिसेन किसका राजकवि था? हरिसेन किसका राजकवि था? क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर रहेगा समुद्रगुप्त का, यानी कि डी करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 25 है, उदयभूमि किसकी समाधि स्थल है? क्वेश्चन नंबर 25 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा के आर नारायण, यानी कि राइट आंसर is C.
अब देखिए 25 में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइएगा। इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है, ये आप लोगों के लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। प्यारे दोस्तों, Only Top Study ऐप को फटाफट Download करिए और यहाँ से आप लोग किसी भी एग्जाम की टेस्ट सीरीज ले सकते हैं ओनली थर्टी नाइन रुपीज़ में। ये ऑफर बहुत ही लिमिटेड समय के लिए है। अगर आप लोगों ने किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो आप यहाँ पर फटाफट टेस्ट सीरीज के लिए विजिट जरूर कर लेना। और मास्टर PDF अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं ली है तो ये वन सेवेंटी रुपीज़ की मास्टर PDF है। इसमें हर एक सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स का कलेक्शन है। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और हमारे व्हाट्सअप नंबर पर इसका बारकोड मिल जाएगा, आप Message कर देना। अगर आपको ये सेशन पसंद आया है तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।